इस वीडियो में आप सीखेंगे कि तीन चरों वाले रैखिक समीकरण यानी linear equations in three variables को कैसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तीन इक्वेशंस हैं और हमें यहाँ ए बी एंड सी के लिए सॉल्व करना है। आपने डेफिनेटली बहुत बारी इस तरह की इक्वेशंस देखी होंगी, तो इन्हें कैसे सॉल्व करें ये आप इस वीडियो में सीखेंगे। ओके, तो सबसे पहले तो इन्हें हम नाम दे देते हैं equation number one, two and three. अब एक इंपॉर्टेंट बात आप ये समझिए कि जब भी हम सॉल्व करते हैं, हमारे पास जब भी ऐसी इक्वेशन सॉल्व करने के लिए होती हैं तो जितने हमारे पास वेरिएबल्स हैं, यानी ए बी सी ऐसे टोटल तीन है ना, जितने वेरिएबल्स हैं उतने ही हमारे पास इक्वेशंस होनी चाहिए। अगर तीन वेरिएबल्स हैं तो तीन इक्वेशंस होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन वेरिएबल हैं, तीन इक्वेशन है, तो हम सॉल्व कर सकते हैं। जब हमारे पास दो वेरिएबल होते हैं तो दो इक्वेशंस होती हैं। मींस जितने नंबर ऑफ वेरिएबल्स होंगे उतने नंबर ऑफ इक्वेशंस होनी चाहिए, तो हम उनकी वैल्यूज़ आराम से फाइंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास तीन वेरिएबल्स हैं, तीन इक्वेशंस हैं, तो हमें करना क्या होता है, हमें क्या करना है कि इनको two equations and two variables में रिड्यूस कर दो। Two equations and two variables में बेसिकली हम कोई भी दो वेरिएबल पिक कर लेंगे, जैसे हम ए एंड बी हमने ले लिया और इसमें हम इक्वेशंस बनाएंगे। कहने का ये मतलब है कि इन तीन इक्वेशंस में से हम एक वेरिएबल को एलिमिनेट करेंगे। तो हम तीनों इक्वेशंस में से हम ए को एलिमिनेट कर सकते हैं, बी को एलिमिनेट कर सकते हैं, सी को एलिमिनेट कर सकते हैं। किसे एलिमिनेट करेंगे ये डिपेंड करेगा कि एलिमिनेट करना कौन सबसे ज़्यादा आसान है। आप हर एक बात को फॉलो कर रहे हैं। अब कैसे पता चलेगा कि आसान है? तो हम कोफिशिएंट देखते हैं। जो अकेला होता है यानी जिसका कोफिशिएंट वन होता है उसको एलिमिनेट करना आसान होता है। अब आप ए के लिए देखो, ए के सामने यहाँ पर टू है, यहाँ थ्री है, यहाँ भी टू है, तो इसीलिए ए को एलिमिनेट करना आसान नहीं है, मुश्किल है। हो तो जाएगा पर उसमें ज़्यादा स्टेप यूज़ होंगे। बी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बी का कोफिशिएंट वन है, भले यहाँ टू एंड थ्री है बट यहाँ पर वन है कोफिशिएंट, तो हम बी को आराम से एलिमिनेट कर सकते हैं और इसी तरह से सी को भी आराम से एलिमिनेट कर सकते हैं बिकॉज यहाँ पे सी का कोफिशिएंट वन है। तो हमें ये देखना होता है कि किसका कोफिशिएंट वन है। तो अब इसमें हमारे पास ऑप्शन है कि हम या बी को या सी को एलिमिनेट करें। तो अब सी को एलिमिनेट करते हैं, ठीक है, बाकी आप चाहो तो बी को भी एलिमिनेट कर सकते हो। सी को कैसे एलिमिनेट करें? तो जिसका कोफिशिएंट वन है उसके साथ हम, यानी सेकंड इक्वेशन में हमारे पास ये ना, तो first equation and second equation को हम एक साथ लेंगे, यहाँ से सी एलिमिनेट करेंगे। उसके बाद फिर इस सेकंड इक्वेशन को थर्ड के साथ लेंगे और फिर से सी एलिमिनेट करेंगे हम। फिर हमारे पास दो इक्वेशन आ जाएंगी दो वेरिएबल में, यानी ए एंड बी होंगे हमारे पास, ठीक है। तो अब क्वेश्चन ये है कि इन दो इक्वेशन से सी कैसे एलिमिनेट होगा। तो सीधी सी बात यह है कि इक्वेशन नंबर टू में अगर हम थ्री का मल्टीप्लाई कर दें और इक्वेशन नंबर वन के साथ में ऐड करते तो कैंसिल हो जाएंगे। तो हम लिखेंगे कि इक्वेशन नंबर जो हमारे पास है सेकंड, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करने पर हमें क्या मिलेगा, nine A minus six B plus three C equals to minus three. मिल गया ना, थ्री का मल्टीप्लाई हमने इसमें किया तो ये ऐसी हो गई इक्वेशन। और अब हम क्या करेंगे, अब आप चाहो तो इसको इक्वेशन नंबर फोर नाम दे दो, तो हम लिखेंगे कि adding equation number one and four, तो इन्हें ऐड करेंगे तो एक दूसरे के ऊपर नीचे लिखते हैं इसको। तो हमारे पास ये इक्वेशन नंबर वन है और इक्वेशन नंबर फोर ये है। यहाँ पे हम इन्हें ऐड करेंगे तो सी वाला पार्ट तो कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर क्या बचा फिर हमारे पास, यहाँ पर बचा eleven A minus five B equals to seven. ये इक्वेशन नंबर फाइव हो गई है। ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन है क्योंकि ये दो वेरिएबल में अब आ चुकी है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम इन दोनों इक्वेशंस को लेंगे क्योंकि अभी हमें एक और इक्वेशन चाहिए ए एंड बी में। तो क्लियरली आप समझ चुके होंगे कि अगर हम इक्वेशन नंबर टू में फोर से मल्टीप्लाई करें तो ये भी फोर हो जाएगा और ये भी फोर हो जाएगा, तो फिर आराम से ये सी वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि इक्वेशन नंबर टू है उसमें मल्टीप्लाई करते हैं फोर का, तो हमें मिलेगा फोर थ्री ज़ा twelve A minus eight B plus four C equals to minus four. Question number six नाम इसको दे देते हैं। अब हमारे पास देखो equation number six and equation number three है, तो डेफिनेटली हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो हम क्या करेंगे कि subtracting equation number three from equation number six, ये हमने यहाँ पर इसको लिख दिया है, आप चाहो तो ये ऊपर भी लिख सकते थे, ठीक है। अब सब्ट्रैक्ट जब हम करते हैं, अब क्यों सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे तो ऐड किया था हमने, जब हमारे पास ये था हमने यहाँ पे ऐड किया था, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑपोजिट साइंस थे तो हमने ऐड किया। यहाँ पर हमारे पास सेम साइन है, ये भी प्लस है ये भी प्लस है, तो हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, साइन चेंज करेंगे। ये माइनस हुआ, ये माइनस हुआ, ये भी प्लस का माइनस, ये प्लस का माइनस हो गया, ये हुआ टेन ए, ये है minus eleven B, four C से फोर सी कैंसिल, और ये हुआ माइनस थर्टीन। ये है इक्वेशन नंबर सेवन। अंडरस्टैंड। अब हमारे पास इक्वेशन नंबर फाइव है, इक्वेशन नंबर सेवन है। क्लियरली आप देख रहे होंगे we have now two equations and two variables. अब इन्हें हमें सॉल्व करना है, कैसे करेंगे देखो। अब आप सोचिए, आई थिंक अब आप समझ गए होंगे कि ये इतना मुश्किल नहीं है, हम इन दो इक्वेशंस को कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसमें किसी एक के कोफिशिएंट्स इक्वल कर देते हैं, बी के कोफिशिएंट्स इक्वल कर देते हैं। तो यहाँ पर है क्या, माइनस फाइव, यहाँ पर है ये इलेवन, माइनस इलेवन। तो इसमें हम करेंगे मल्टीप्लाई इलेवन से तो ये फिफ्टी फाइव हो जाएगा, और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से तो ये भी फिफ्टी फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पर ये हो जाएगा कि जो इक्वेशन नंबर फाइव है इसमें मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन से, तो हमारे पास इक्वेशन आ गई वन ट्वेंटी वन ए, आप समझ रहे हैं ना, इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, minus fifty five b equals to seventy seven, और फाइव का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा fifty a minus fifty five b equals to minus sixty five. और अब यहाँ साइन सेम है तो हम साइन चेंज करेंगे इनको सॉल्व करने के लिए, ये कट गया तो हमारे पास ये आ जाएगा, होता है सेवेंटी वन ए, और ये प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा टू सात पाँच बारह दो एक सात दूनी चौदह वन फोर्टी टू, ठीक है। और ए आ गया one forty two upon seventy one यानी टू, ए हमें मिल चुका है। अब ए को हम पुट करेंगे इसमें, तो अब हम प्रॉपर लिखेंगे, वैसे प्रॉपर जब आप सॉल्व करेंगे अगर इसी तरह से क्वेश्चन आएगा तो हम लिखेंगे कि substituting a equals to two in equation number five, तो ये क्या होगा, यहाँ पे हम a equals to two put करेंगे तो हमें मिलेगा eleven times two minus five b equals to seven, तो ये हो जाएगा minus five b equals to seven minus twenty two इधर आएगा और हमें मिलेगा minus five b equals to minus fifteen और बी थ्री आ जाएगा डिवाइड करने के बाद, तो हमें बी भी मिल चुका है यहाँ पे। अब ए एंड बी की वैल्यू हम पुट करेंगे किसी भी इन तीनों में से किसी भी एक इक्वेशन में, इसमें पुट करना सबसे सही है क्योंकि सी इसमें अकेला है तो सीधे वैल्यू आ जाएगी। तो इसमें पुट करेंगे तो आप देख सकते हैं थ्री ए है ना, तो थ्री इंटू टू, ए तो टू निकल चुका है, बी थ्री है प्लस सी, और ये हो जाएगा six minus six plus c equals to minus one, ये ज़ीरो हो गया तो c equals to minus one हो गया, और इस तरह से ये सी भी निकल चुका है, ठीक है। ए हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी निकल चुका है, ए इक्वल्स टू टू। इस तरह से ए बी एंड सी की वैल्यूज़ आ चुकी हैं। अगर आपको क्रॉस चेक करना है तो आप ए बी एंड सी की वैल्यूज़ को यहाँ पुट कर सकते हो। तो जैसे अगर हम यहाँ पुट करें इसमें तीसरी इक्वेशन में, तो ये टू टू ज़ा फोर और बी था क्या, बी थ्री है तो प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन और C minus one minus four, तो ये नाइन ही आता है, यानी सही है। तो बेसिकली ये ट्रू होगा, तीनों में पुट करोगे आप तो सारे सेटिस्फाई होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि हमें ए बी एंड सी की वैल्यूज़ मिल चुकी हैं और इस तरह से हम सॉल्व करते हैं linear equations in three variables. तो I hope ये टॉपिक आपको यूज़फुल लगा होगा। Thanks for watching.